एक साल से चल रहा किसान आंदोलन खत्म होने जा रहा है। बता दें कि केंद्र सरकार की तरफ से मिले प्रस्ताव पर बनी सहमति के बाद संयुक्त किसान मोर्चा ने आंदोलन स्थगित करने का ऐलान कर दिया है। वहीं सरकार का मानना है कि किसानों की अधिकांशतः मांग मान ली गई है। एक तरफ से कहें तो यह आंदोलन अब खत्म हो गया है। दूसरी तरफ किसान संगठन ने तीन सौ अठहत्तर दिन के बाद आंदोलन स्थगित करने की बात कही है। किसान नेता बलबीर सिंह राजवेला ने कहा कि आंदोलन खत्म नहीं हो रहा है, मोर्चा खत्म हो रहा है। 11 दिसंबर से घर वापसी होगी। राजवेला ने कहा कि संयुक्त किसान मोर्चा बरकरार रहेगा। हर महीने 15 तारीख को बैठक होगी। किसानों के मुद्दे पर आंदोलन जारी रहेगा। बता दें कि सरकार के प्रस्ताव पर मंगलवार को संयुक्त किसान मोर्चा की असहमतियों के बाद बुधवार को केंद्र सरकार ने नया प्रस्ताव भेजा था। केंद्र सरकार ने नए मसौदे में प्रदर्शनकारियों पर से तत्काल केस वापसी के साथ ही न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी कमेटी को लेकर सरकार ने स्पष्ट किया है कि यह कमेटी तय करेगी कि किसी भी किसान को एमएसपी मिलना किस तरह से सुनिश्चित किया जाए। इसके साथ ही मुआवजे को लेकर सहमति जताते हुए बिजली बिल को लेकर कहा गया कि संसद में लाने से पहले संयुक्त किसान मोर्चा से चर्चा की जाएगी। सरकार के नए प्रस्ताव पर पहले संयुक्त किसान मोर्चा की पांच नेताओं की कमेटी ने नई दिल्ली में बैठक की और फिर सिंघु बॉर्डर पर मोर्चा की बड़ी बैठक में प्रस्ताव को मंजूर कर लिया गया और इस तरह से कहें तो अब किसान आंदोलन खत्म हो गया। Bureau report, ojaank times.